हेलो दोस्तों तो हाल ही में कार्गो नामक हिंदी टीवी सीरीज़ Netflix पे रिलीज़ हुआ है। इसका IMDb rating six out of ten है, जो कि ठीक ठाक है। तो मैं इस मूवी को कल रात ही देखा था। तो इस मूवी के लिए मेरा मिक्स्ड रिएक्शन है। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं क्या अच्छा है इस मूवी पे। मूवी का कंसेप्ट तो काफ़ी नया है और फ्रेश है, जो कि आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। इसमें साइंस फिक्शन के साथ साथ इंडियन माइथोलॉजी को, को भी मिक्स किया हुआ है। I think इस मूवी का आ, सभी पात्र आ, बहुत अच्छे एक्टिंग किए हैं स्पेशली विक्रांत आ, जो कि सबसे तगड़ा एक्टिंग किया है उसमें। अब चलते हैं इस मूवी पे कहाँ कमी रह गया। ये बात याद रखिए कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू मुझसे अलग हो सकता है। तो मुझे लगता है कि ये मूवी बहुत ही स्लो है और आप अगर बहुत से मूवी देखते हो तो ये मूवी आपको आधे घंटे के बाद बोरिंग लगने लगेगा, जो कि इस मूवी का सबसे बड़ा डिमेरिट है। पहले 40-45 मिनट में आप लोगों को समझ आ जाएगा कि मूवी का कॉन्सेप्ट क्या है और आ, ये मूवी हमें क्या दिखाना चाहता है। हालांकि इसका ट्रेलर देखकर इससे बहुत उम्मीद थी। इसका कॉन्सेप्ट भी फ्रेश है, लेकिन डायरेक्शन और राइटिंग थोड़ा वीक है। तो चले चलते हैं इस मूवी का explanation की तरफ। सबसे पहले हम देखते हैं कि राक्षस और मनुष्य में एक मैत्री चुक्ति हो गया है। ये मूवी 2027 में आ, सेट किया गया है और हमारे जो राक्षस है वो भी टेक्नोलॉजी के साथ अडॉप्ट हो गए हैं। उसके बाद हमें दिखता है कि एक एडवर्टाइजमेंट जिससे जिसमें विश्वपति सरकार लोनलीनेस या फिर अकेलापन के ऊपर ऐड कर रहा है। वो आप, आपका अकेलापन दूर करने के लिए आपके घर में रहेगा, सोएगा, खाएगा, सब कुछ करेगा। और फिर सीन शिफ्ट होता है विक्रांत की तरफ, जो कि इसमें प्रहस्त एक राक्षस का रोल कर रहा है, जिनका काम है पृथ्वी से मरने वाले लोगों को अपने स्पेसक्राफ्ट में पुष्पक 634A में रिसीव करने का और उन साम, उनके सामान और जो भी निजी वस्तुएं उसको डिस्पोज करने का और फाइनली उन लोगों को हील करके पुरानी यादें मिटा के उसको उन उन लोगों को वापस धरती लोक भेज देना। तो इसमें प्रतिज्ञा एक असुर है जो कि इसको हेल्प करता है। तो ये काम वो काफ़ी सालों से करता आ रहा है और वो अपना स्ट्रिक्ट रूल फॉलो करता है, जिस आ, मतलब जिसमें कि कोई अगर व्यक्ति उनका मोबाइल या फिर निजी सामान को यूज़ करने का कोशिश करता है तो वो ऐसा उसे करने नहीं देता। मतलब लोगों के साथ उसका कुछ इमोशनल अटैचमेंट नहीं है। ऑन द अदर हैंड कहानी में एंटर होती है यूबिस्का की, जो कि प्रहस्त को असिस्ट करने के लिए आई थी। पहले पहले तो उन दोनों में रिलेशनशिप कुछ अच्छा नहीं होता है, क्योंकि यूबिस्का को लोगों के साथ काइंड ऑफ अटैचमेंट सा बन जाता है उसका। वो उन मरे हुए लोगों को यानी कार्गोस को कभी-कभी फ़ोन भी यूज़ कर लेने देती है, पर धीरे-धीरे उसको समझ में आ गया था कि दुनिया कितनी हार्श हो सकती है और इन राक्षसों के पास अपना अपना सुपर पावर भी था। जैसे यूबिस्का के पास हीलिंग पावर और प्रहस्त किसी चीज़ को बिना छुए भी उसको उठा सकता है और प्रतिज्ञा गायब हो सकता है। क्योंकि यूबिस्का को लोगों के साथ थोड़ा अटैचमेंट सा था और ऐसे ऐसे रीज़न से लोग मर रहे थे, जैसे कि किसी के छोटे भाई ने अपने बड़े भाई को मार दिया और एक स्ट्रगलिंग एक्टर का चल के मौत हो जाना, ये सब देख के यूबिस्का को थोड़ा काम में स्ट्रेस आने लगा और वो धीरे धीरे अपना हीलिंग पावर भी खो दी। इसीलिए यूबिस्का को तुरंत पृथ्वी वापस जाने का ऑर्डर मिला, जिससे प्रहस्त काइंड ऑफ अपसेट हो जाता है। प्रहस्त जिस ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता था उसका नाम है PDDS, यानी पोस्ट डेथ ट्रांजिशन सर्विस। इन लोगों का एक रूल था जिसमें कि एक कार्गो जो भी मर जाता है, कार्गोज जब रिपीट होने लगते हैं तो जो स्पेसक्राफ्ट में मेन लोग होता है इसको रिटायर लेना पड़ता है। तो इसीलिए प्रहस्त को रिटायर लेना पड़ता है, क्योंकि वो अप्रॉक्सीमेट 150 या 200 सालों से उसी स्पेसक्राफ्ट में था, इसीलिए उसका कार्गोज भी रिपीट होने लगा था। मीनवाइल यूबिस्का की पावर वापस आ चुका होता है तो वो प्रहस्त की जगह ले लेती है। यहीं पर मूवी ख़त्म हो जाता है। तो ये थी मूवी की डिटेल स्टोरी। और जैसा कि मैंने कहा था मूवी आपको बोरिंग लग सकता है, जो कि दो घंटा लंबा है, इसीलिए मैं सोचता हूँ कि इसको एक घंटा होना चाहिए था। और मेरा explanation अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर लेना। कुछ सुझाव हो तो comment करके जाना। मैंने जे एल फिफ्टी का explanation भी शुरू कर दिया है, तो पार्ट वन यहाँ पर स्क्रीन पे आ रहा होगा, वो भी जाके देख सकते हो। Thanks for watching.